Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज आपके सामने मैं लेकर आई हूँ बहुत ही छोटी छोटी टिप्स जो आपके बड़े काम आने वाली हैं और इन टिप्स का जिक्र हमारे बड़े बुजुर्ग आज तक ज़रूर करते आए होंगे, आपने कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा। तो हमें इनका पालन ज़रूर करना चाहिए जिससे कि आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे और मस्त रहेंगे। पहला नियम है, जो औरतें चांदी की पायल पहनती हैं उनके जोड़ों में दर्द की दिक्कत खत्म हो जाती है, हड्डियां मजबूत होती हैं और ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है, जोड़ों की सूजन भी कम हो जाती है। दूसरा है कि आराम से हमें खाना खाना चाहिए, जिसके लिए हम इतनी भागदौड़ कर रहे हैं, जिस चीज़ के लिए हम कमा रहे हैं वो रोटी ही तो है। अगर उसको भी हम जल्दबाजी में खा लेंगे तो हमें बहुत सारी बीमारियां घेर लेंगी। तीसरा नियम है, बैठकर झाड़ू लगाने वाली औरतों को कभी भी हड्डी से संबंधित कोई भी दिक्कत नहीं आती, रीढ़ की हड्डी हमेशा उनकी सीधी रहती है। चौथा नियम है, बदन में दर्द होने पर सरसों के तेल में नमक मिलाकर गुनगुना कर लें और उससे अपने शरीर की मालिश करें। उसके बाद गर्म पानी से नहा लें, तुरंत आपको लाभ मिलेगा। पांचवें टिप है कि दूध को एक से दो बार उबाल कर ही इस्तेमाल करें, नहीं तो उसके सारे सकारात्मक तत्व नष्ट हो जाते हैं। सिक्स टिप आपकी ये है कि शरीर को स्वस्थ रखना है तो खुली हवा में लंबी लंबी सांसें लीजिए और कुछ देर पैदल चलने की आदत डालिए। सातवीं टिप ये है कि रात को एक चम्मच त्रिफला मिट्टी के बर्तन में भिगो कर रख दीजिए और सुबह इसे छान लें। इससे आंखें धोने पर आंखों की रोशनी बढ़ जाती है और आंखों से संबंधित कोई भी बीमारी आपको नहीं होती। आठवीं टिप, बादाम, किशमिश और केला दूध में मिलाकर पिएं तो शरीर को बहुत ताकत मिलती है और कमजोरी दूर हो जाती है। नौवीं टिप ये है कि अगर आप हमेशा जवान रहना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने गुस्से पर काबू रखना होगा, क्योंकि ज्यादा गुस्सा करने वाले लोगों के चेहरे पर जल्दी बुढ़ापा छलकने लगता है। दसवीं टिप ये है कि सांसों की तकलीफ हो या कोई भी एलर्जी तो अदरक की चाय जादुई तौर पर काम करती है। यानी आपको पानी में थोड़ी सी अदरक घिसनी है और चुटकी भर हल्दी और चुटकी भर काली मिर्च पाउडर डाल के उबाल लेना है और उसको आपने पी लेना है। ये होती है अदरक की चाय। ग्यारहवीं टिप है कि भुने हुए चने रोज खाने से खांसी में आराम मिलता है। बारहवीं टिप है कि शैम्पू की जगह 100 ग्राम दही में थोड़ी सी काली मिर्च मिलाकर हफ्ते में इससे बाल धोएं तो आपके बाल काले भी होंगे और बालों का झड़ना भी बंद हो जाएगा। तेरहवीं टिप ये है कि पेट्रोलियम जेली को एड़ियों की दरारों में लगाएं, दरारें जल्दी भर जाती हैं। एड़ियों के ऊपर केवल इसकी एक परत लगाकर रात भर के लिए छोड़ दें, आपकी एड़ियां बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। चौथी टिप ये है कि बालों का झड़ना रोकने के लिए अंडा और जैतून का तेल का हेयर मास्क बनाकर हफ्ते में दो बार लगाएं, इससे आपके बालों का झड़ना कम हो जाएगा। पंद्रहवीं टिप्स ये है कि आटे को दूध में गूंद कर पराठे बनाएं, पराठे बहुत स्वादिष्ट और खस्ता बनेंगे। सोलहवीं टिप्स ये है कि नींद की कमी का सीधा असर आपकी त्वचा पर दिखाई देता है, जिससे आप बूढ़े नजर आने लगते हैं, इसलिए आपको अपनी नींद का पूरा ध्यान रखना है।
सतवीं टिप ये है कि नाश्ते में दलिया खाने से डायबिटीज की समस्या खत्म हो जाती है। अठारहवीं टिप्स ये है कि चाय ज्यादा पीने वालों को एसिडिटी की प्रॉब्लम हमेशा बनी रहती है, तो चाय का सेवन कम करें। उन्नीसवीं टिप्स ये है कि हरी शिमला मिर्च मोटापे को कम करने में मदद करती है। बीसवीं टिप, यदि आपको जुकाम ठीक नहीं हो रहा तो लहसुन को तेल में गर्म करके अब इस तेल को ठंडा कर लें और इसकी कुछ बूंदें आप नाक में डालें और पैर के तलवों पर इसकी मालिश करें, ठंडक दूर हो जाएगी। इक्कीसवीं टिप्स ये है कि सुबह के समय बिना ब्रश किए सबसे पहले दो ग्लास गुनगुना पानी जरूर पिएं, स्वास्थ्य को बहुत अच्छा लाभ होगा। बाईसवीं टिप्स ये है कि हमेशा नीचे बैठकर पानी पीना चाहिए, खड़े होकर नहीं। तेईसवीं टिप्स ये है कि खाना खाते समय टीवी या मोबाइल किसी भी तरह के गैजेट्स नहीं इस्तेमाल करने चाहिए। चौबीसवीं टिप्स ये है कि एनीमिया और किडनी स्टोन के लिए मुनक्का बहुत फायदेमंद है। पच्चीसवीं टिप्स है कि सुबह खाली पेट लौकी का जूस पीना डायबिटीज के मरीजों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। छब्बीसवीं टिप्स ये है कि रोज बादाम खाने वालों की हड्डियां हमेशा मजबूत होती हैं। बादाम से कैल्शियम और अन्य जरूरी पोषक तत्व शरीर को अच्छे से मिल जाते हैं। सत्ताईसवीं टिप्स ये है कि भीगे बादाम खाने से वजन कम करने में मदद मिलती है। अट्ठाईसवीं टिप्स ये है कि जामुन खाने से दांतों का पीलापन और सनसनाहट यानी मसूड़ों की सूजन ठीक होती है। जामुन के सीजन में जामुन का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए, इससे शुगर में फायदा होता है। अगर आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो काजू का इस्तेमाल करें। तीसवीं टिप्स ये है कि मेथी दाना इस्तेमाल करने से दिल की तकलीफ और कफ की बीमारी दूर होती है। और तेईसवीं टिप ये है कि दही के साथ बादाम खाने से ताकत मिलती है। बत्तीसवीं टिप्स ये है कि गुड़ खाने से खून साफ होता है। रोजाना खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करने से ठंडक बनी रहती है। ये सभी टिप्स बहुत कारगर हैं। अगर आप इनको अपनी दिनचर्या में, अपने जीवन में शामिल करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा स्वास्थ्य का लाभ मिलेगा। इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। कल मैं आपके साथ दोबारा मुलाकात करूंगी कुछ खास चीजों के साथ। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती तो अपनी ईशा की वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करें। Good luck.